मैनपुरी के कुरावली थाना छेत्र के ग्राम बीकापूर में दावत का खाना मौत की वजह बन गया दावत में खाने को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया और देखते ही देखते दोनों पक्षों में जम कर लाठी डंदे चलने लगे जिसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई तो वहीं अन्य लोग घायल हुए है बताया जा रहा है कि शादी समारों में रसगुल्ला चुरा कर खाने को लेकर विवाद शुरू हुआ जिसने उग्र रूप ले लिया मामले में पुलिस ने अभियोग पंजीगरित कर लिया है और तीन आरोपियों की गिरफ्तारी भी पुलिस ने कर ली है एक आरोपी फरार हुआ है जिसकी तलास पुलिस कर रही है बरहाल घटना से पुरे गाउ में मातम पसरा हुआ है किया नाम आपका पिदाही नम क्या आपके सदीने क्यों पर हो चो करने वाले का के वह बीक अपकर सोकल गड़ना होई यह अपके यहां क्या मों क्या मामला इसल अधामा बीछ लोग बैठे थे रजिश था आजय था यह लोग बैठे पीछे आजिए मामा थे मेरे भाई थे और भे खाना खा रहे थे लोग फे इन ननां बोला के यह ब दारीं में तो मांमालों मतलब खाना खारे तो विनने आकरे देखोड़ के सो वो देखना एन डंडा खारा उनके चानमे घगी जा उनने ने के मारा घुतेने में ऊपर ही तो महामला कहा तक है पोचा तो आप कौन जो पच्छे हैं लड़का पच्छे हैं लड़की कोन है बाई है बाई हो एक हत्या हुई है इसमें जो मामला सामने आया है कि एक साधी की और साधी के जवरान एक बच्छे अपने पढ़िवार के साथ अपने मौसी क्या गया था तो उहां पे साधी के बाद जाओं का एक बर्ति कुछ समान लेके जा रहा था वाके तो उसे उसको टोका क्यों चोई कर रहे हो उसी बात कर दोनों पर्च्छों में पहां चुन हुई लाठी जनने चले उसमें एक मिर्ट की मिर्ट हुई है और यह अपरादिक मानुबत का ममला पाया गया है तर्षाला भीयोगदाश किया गया है इसमें जो आरोपी थे पीज़ू हबतार कर लिया गया है एक परार है उसके हुआ है और आपस में उनमें बार पीठ हुए है जिसे एक वेट की मित हुई है और शुर्ट प्रकाल उकर्मा दाज करके जो आरोपी थे गिर्वता कर लिया है